आजादी के वर्षगांठ पर, आजादी के वर्षगांठ पर चलो मनाएँ उत्सव। ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है अमृत महोत्सव। आओ मिलके मनाएँ। आजादी की ऊर्जा का है अमृत, नए नए विचारों का है अमृत, नए नए संकल्पों का है अमृत, आत्मनिर्भरता का ये अमृत। ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है अमृत महोत्सव। आओ मिलके मनाएँ।
जब देश की आज़ादी हेतु हुए वीर कुर्बान, नम आँखों से याद करते हम वो स्वतंत्रता संग्राम। नमस्कार दर्शकों, मैं शशि आज के विशेष कार्यक्रम आज़ादी के अमृत महोत्सव में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। भारत के इतिहास में स्वतंत्रता संग्राम एक अति महत्वपूर्ण घटना है। यह वही संग्राम है जिसने हमें अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ादी दिलाई और साथ ही असंख्य देशभक्तों ने इसमें अपने योगदान दिए। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं भारत की स्वतंत्रता संग्राम में बिहार के सेनानियों के योगदान के बारे में। इस विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही खास मेहमान नवीन सिंह परमार जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे आज के विशेष कार्यक्रम में। सर, सर्वप्रथम आपसे ये जानना चाहूँगी कि हमारे बिहार के जो महान वीर सपूत हुए, उनका स्वतंत्रता आंदोलन में क्या योगदान रहा है?
नमस्कार, आप सभी दर्शकों को अपने स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसा कि प्रश्न है कि बिहार के सपूतों का आज़ादी के संग्राम में क्या भूमिका रही है, तो अगर मेरे दृष्टि से देखा जाए तो बिहार को अगर छोड़ दिया जाए तो आज़ादी का इतिहास अधूरा हो जाएगा। आज़ादी की पूरी इतिहास में जो दो तीन उस समय के स्टेट प्रोविंस जिसको कहते थे, वो महत्वपूर्ण भूमिका एक तरह से रोल मॉडल थे, कड़ी के रूप में काम कर रहे थे, उसमें बिहार हमारा महत्वपूर्ण था। और आज़ादी की बात को अगर हम करें तो अठारह से आधिकारिक रूप से माना जाता है कि अठारह से आज़ादी की लड़ाई विधिवत शुरू हुई थी। लेकिन बिहार की भूमिका की हम बात करें, सत्रह से अड़सठ से अठारह के बहुत पहले सत्रह से अड़सठ से आज़ादी का इतिहास है, आज़ादी की लड़ाई का इतिहास में बिहार की भूमिका है। तो मुझे लगता है कि देश के जो सबसे महत्वपूर्ण स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, उसमें बिहार के प्रथम पाँच की अगर चर्चा हम करेंगे तो उसमें से निश्चित रूप से तीन चार बिहार के सेनानियों का नाम है। इसलिए आज़ादी के इतिहास की जब भी शुरुआत होती है, आज़ादी के इतिहास की हम चर्चा करते हैं तो बिहार से ही शुरू होती है और बिहार का अपना एक महत्वपूर्ण योगदान है आज़ादी के लड़ाई में।
सर, आपने अभी बिहार के सेनानियों के बारे में बातें बताई, आज़ादी की लड़ाई की बातें बताई, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारी महिलाएँ जो है वो भी पीछे नहीं थी, काफ़ी बढ़ चढ़कर उन्होंने हिस्सा लिया। तो आज़ादी की लड़ाई में उनके क्या योगदान रहे, इस बारे में आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएँ।
जैसा कि बिहार के आज़ादी की लड़ाई में बिहार के जो महिलाएँ हैं उनकी अगर हम चर्चा करें तो बहुत ही बृहद इतिहास है बिहार के। और एक छोटे से कार्यक्रम में हम सबकी चर्चा तो नहीं कर सकते, लेकिन कुछ ऐसे महत्वपूर्ण नाम हैं जिनके बिना आज़ादी का इतिहास और विशेष रूप से बिहार के योगदान की चर्चा पूरी नहीं हो सकती है। उसमें मैं सबसे पहला नाम लेना चाहूँगा देश के जो बड़े स्वतंत्रता सेनानी हुए हैं, जिनकी चर्चा आज भी होती है, वह लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की। जयप्रकाश नारायण जी की पत्नी प्रभावती देवी। प्रभावती देवी अगर नहीं होती, जयप्रकाश नारायण जी का जब हम इतिहास पढ़ते हैं, प्रभावती देवी नहीं होती तो शायद जयप्रकाश नारायण जयप्रकाश नारायण नहीं हुए होते हैं। देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धर्मपत्नी राजवंशी देवी, उनका भी एक बड़ा योगदान है, प्रभावती देवी का बड़ा योगदान है। और मैं अपने को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मैं जिस ज़िले से आता हूँ, ये ये दोनों नाम उसी ज़िले की हैं। सिवान के थी प्रभावती देवी, सिवान की थी राजवंशी देवी।
और हम आगे अगर बिहार के बिहार के परिप्रेक्ष्य में चर्चा करें तो जिस समय हम झारखंड हमारे साथ जुड़ा हुआ था, आज़ादी की लड़ाई में झारखंड अलग स्टेट नहीं था और बिहार था। बिहार की प्रथम महिला सेनानी जो जेल गई वह मीरा देवी थी। वह झारखंड अभी तत्कालिक, अभी जो वर्तमान में झारखंड है, झारखंड के हजारीबाग की रहने वाली थी और अंग्रेज़ों के विरुद्ध बड़ा संघर्ष करके जेल गई और वो प्रेरणा बनी बिहार के महिला सेनानियों के लिए। हम चर्चा को अगर आगे बढ़ाते हैं तो सारण जिले में एक मलखाचक गांव आता है। मलखाचक गांव की दो बहनें सरस्वती और राधा, उनका बड़ा इतिहास है। आज़ादी की जब महिला सेनानियों की चर्चा होती है, दोनों बहनों की चर्चा होती है। दोनों बहनें थाना पर तिरंगा फहराने के आरोप में जेल गईं और दोनों अंडर एज थी जिस समय गई। और अंग्रेज प्रशासन, अंग्रेज के जो अधिकारी थे, लगातार प्रयास किए कि उन वो माफ़ी मांग ले, लेकिन वो दोनों बहनें माफ़ी नहीं मांगी और पूरे देश में चर्चा हुई। महात्मा गांधी ने अपने विभिन्न कार्यक्रमों में उन दोनों बहनों की निडरता की चर्चा की। उसी प्रकार से जब हम और आगे बढ़ते हैं तो बयालीस का आंदोलन आता है। बयालीस के आंदोलन में एक नाम उभरता है तारा देवी का। तारा देवी एक ऐसी महिला जो शादी के तुरंत बाद ये संकल्प करती है, अपने पति के साथ संकल्प करती है कि जब तक देश आज़ाद नहीं होगा हम संतान नहीं पैदा करेंगे। और पति से अपने, जिसको सुहाग रात बोलते हैं, प्रथम रात वो अपने पति से वो संकल्प कराती है। और उसके बाद वो आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाने में गांव-गांव में घूमकर जन जागरण करती हैं। बयालीस के आंदोलन में उनके पति शहीद होते हैं। उनके पति को नौ गोली लगती है। पति जब गिरने लगते हैं तिरंगा झंडा लेकर के, तो तारा देवी आगे बढ़ करके, क्योंकि उस मोमेंट में तारा देवी अपने पति के साथ चल रही थी, और तारा देवी उस तिरंगे को थाम लेती है और थाम करके पति के उस संकल्प को तिरंगा फहराने का थाना पर उसको वह फहराती है। तारा देवी को भी गोली लगती है। तारा देवी बच जाती है और आज़ादी के बाद वह काफ़ी दिनों तक जीती है। तो महिलाओं की चर्चा हम करेंगे तो अनंत नाम हैं महिलाओं की। प्रत्येक जिले में हम दो नाम चार नाम खोज के निकाल सकते हैं।
बहुत सारे नाम आए। तारकेश्वरी सिन्हा जो बाद में जनप्रतिनिधि बनी, वो आज़ादी की लड़ाई की एक बड़ी सेनानी मानी जाती थी। इसलिए मेरा स्पष्ट मानना है कि महिलाओं की भूमिका पुरुषों से किसी मामले में कम नहीं रही है। और लेकिन एक शिकायत भी मैं करना चाहूँगा कि हम लोगों ने सूचीबद्ध नहीं किया। हमारी जो पहले की पीढ़ी थी, अभी की भी पीढ़ी उस विषय पर बहुत काम नहीं कर रही है। अगर ठीक से हम लोग खोजें तो एक एक गांव में महिलाएं मिल जाएंगी, क्योंकि महिलाएं अगर सहयोग नहीं करती तो पुरुष आज़ादी की लड़ाई में आगे बढ़ ही नहीं पाते थे। अब राजेंद्र बाबू के नाम की खूब चर्चा होती है, जयप्रकाश नारायण के नामों की खूब चर्चा होती है, लेकिन प्रभावती देवी, राजवंशी देवी के नाम की चर्चा कोई नहीं करता है। अगर आज के स्टूडेंट से पूछा जाए कि राजेंद्र बाबू की पत्नी का क्या नाम था जिसने राजेंद्र बाबू को राजेंद्र बाबू बनाया, तो राजवंशी देवी के नाम की चर्चा नहीं होती है। प्रभावती देवी जो महात्मा गांधी के साथ, मतलब अपने संकल्प को पूरा करने के लिए जयप्रकाश नारायण प्रभावती देवी ने भी संकल्प किया था कि हम स्वतंत्र गुलाम भारत में बच्चे पैदा नहीं करेंगे। तो उस संकल्प को पूरा करने के लिए उनको लगा कि हो सकता है कि हमसे कोई गलती हो जाए, तो महात्मा गांधी का आश्रम साबरमती चली गई और बा के साथ महात्मा गांधी की पत्नी जो कस्तूरबा जी थी, बा के नाम से विख्यात थी, बा के साथ रहीं और पूरे देश में महात्मा गांधी की जब यात्राएं होती थी, बा उनके साथ रहती थी और उनके निजी सचिव की तरह, बा के निजी सचिव की तरह हमारी प्रभावती देवी साथ रहती थी। प्रभावती देवी ने बहुत सारे यात्रा विवरण को लिखा है, महात्मा गांधी बा के बीच के संबंधों को चर्चा की है।
सर, आपने अभी महिलाओं की बात कही, इनका विशेष योगदान रहा है। अगर महिलाएं नहीं होती तो शायद आज़ादी के बारे में हम लोग सोच भी नहीं सकते थे। अब मैं ये जानना चाहूँगी कि आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर पूरा देश आज़ादी का जश्न मना रहा है। इसमें हमारे ऐसे कई स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं जो गुमनाम हो गए इतिहास के पन्नों पर, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? उन गुमनाम स्वतंत्रता सेनानियों के क्या योगदान रहे हैं हमारे आज़ादी की लड़ाई में?
शशि जी, आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है और मैं तो कहूँ कि आपने मेरे मन की बात को पूछा है। हमारे स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों के साथ न्याय नहीं किया है। मेरे जैसा व्यक्ति जो अध्ययन करता है, आज भी कुछ न कुछ पढ़ने का प्रयास करता है, मुझे लगता है कि आज़ादी की लड़ाई की अगर इतिहास की हम चर्चा करें स्वतंत्रता संग्राम की, तो उसकी पुनर्लेखन की आवश्यकता है।
और जहाँ तक मुझे जानकारी है कि यह प्रयास शुरू हो गया है भारत सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के द्वारा। लगातार चर्चाएँ बढ़ रही हैं अलग अलग सेनानियों की बातें आ रही हैं। अब गुमनाम सेनानियों की बात आप पूछ रही हैं तो मैं बताना चाहूँगा कि गुमनाम सेनानी की चर्चा अगर हम शुरू करते हैं तो जैसे ही मैं, मैंने अपने चर्चा शुरू करने के प्रथम चरण में ही बताया था, एक एक चर्चा किया था कि अठारह से पहले का इतिहास है आज़ादी की लड़ाई का, बिहार का, सत्रह सौ अड़सठ, फतेह शाही का इतिहास। फतेह शाही पैंतीस वर्षों तक सत्रह सौ अड़सठ में वह अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़े हुए। अभी जो गोपालगंज जिला है, गोपालगंज का एक हुसेपुर नाम का जगह था गांव, जहाँ के वो जमींदार थे। तो फतेह शाही ने सत्रह सौ अड़सठ में अंग्रेज़ों के खिलाफ ये घोषणा कर दिया कि हम टैक्स नहीं देंगे और अंग्रेज़ों के खिलाफ हथियार उठा लिए। ये दस्तावेज हैं इसके, लंदन के संग्रहालय में दस्तावेज रखे हुए हैं। भारत के बहुत सारे राइटरों ने भी इस पर लिखा है। अब चर्चाएं शुरू हो गई हैं फतेह शाही के विषय में। आपको आश्चर्य होगा कि उस समय सारण के जो कलेक्टर थे उन्होंने बीस हजार रुपये का इनाम घोषित किया था। आप कल्पना कर सकती हैं कि सत्रह सौ अड़सठ में जो व्यक्ति आंदोलन करता है, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई की घोषणा करता है, उसके खिलाफ उस समय की तत्कालिक सरकार, अंग्रेज सरकार बीस हजार रुपये की इनाम घोषित करती है। ये रिकॉर्ड में है, सरकार के रिकॉर्ड में है। अब आप कल्पना कर सकती हैं कि उस समय का बीस हजार आज की कितनी बड़ी राशि होगी, वह कितना बड़ा क्रांतिकारी होगा, कितना बड़ा विद्रोही होगा, जिस पर उस समय की सरकार बीस हजार रुपये की इनाम घोषित करती है कि जो उस व्यक्ति को जिंदा या मुर्दा पकड़ कर लाएगा उसको बीस हजार रुपये इनाम दिए जाएंगे। लेकिन जब हम आज़ादी के इतिहास पढ़ते हैं, विद्यालयों में पढ़ते हैं, महाविद्यालयों में पढ़ते हैं, लाइब्रेरी में जाकर पढ़ते हैं, तो फतेह शाही के नाम की चर्चा नहीं होती है। देश के इतिहासकारों ने फतेह शाही के साथ न्याय नहीं किया।
फिर मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। आज़ादी की लड़ाई दो तीन चरणों में हुए हैं। जो सबसे करेंट का चरण था, जिसके बाद आज़ादी मिल गई, बयालीस की बात करें हम, भारत छोड़ो आंदोलन की बात करें, तो जब बयालीस का आंदोलन घोषित हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन की जब चर्चा महात्मा गांधी ने की तो पूरे देश में इसकी सुगबुगाहट हुई। लेकिन वह मूवमेंट जो था वह एक तरह से जोर नहीं पकड़ रहा था। उसी समय एक घटना घटती है ग्यारह अगस्त को। जिस पाटलिपुत्र की धरती पर हम लोग बैठे हैं, उसी पाटलिपुत्र की धरती पर ग्यारह अगस्त को एक घटना घटती है। और जब घटना घटती है, उस घटना के बाद पूरा देश सड़क पर उतर जाता है। पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ लोग सड़क पर उतर जाते हैं, महिलाएं, बच्चे, बूढ़े, सारे लोग उतरते हैं। वो घटना क्या थी? उस समय की सचिवालय पर तिरंगा फहराने का अभियान। पटना के छात्र सड़क पर निकलते हैं तिरंगा लेकर के और तिरंगा फहराया जाता है। सात लोगों की शहादत होती है। आप, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सातों शहीद, जो लोग शहीद हुए, उनका नाम यह देश नहीं जानता है ठीक से, क्योंकि उनके नामों के विषय में चर्चाएं ही नहीं हुई हैं। जो लोग बाद में सत्ता में आ गए उनके नामों की खूब चर्चा हुई। तो वो सात शहीद गुमनाम हैं, केवल उनका स्टेचू लगा हुआ है पटना में, लेकिन सात शहीदों के बारे में बिहार के बच्चों को नहीं पढ़ाया जाता है, नहीं बताया जाता है। मैं इसलिए कहता हूं कि मैं सिवान से आता हूं। सिवान में जब भी आज़ादी की बात होती है तो केवल दो नाम उभर के आते हैं, राजेंद्र बाबू, मौलाना मजरुल हक। लेकिन उन सात शहीदों में सबसे कम उम्र का जो बच्चा था वो सिवान का था, उमाकांत सिंह उर्फ रमन जी, जो 11 अगस्त को बलिदान हो जाता है। लेकिन जब सिवान में आज़ादी की सेनानियों की बात होती है तो रमन जी के नाम की चर्चा नहीं की जाती है। इससे बड़ा गुमनामी क्या हो सकता है, इससे बड़ा अन्याय क्या हो सकता है हमारे शहीदों के साथ। फिर आगे बढ़े हम, बयालीस की, बयालीस की ही आंदोलन की बात करें हम, बयालीस के आंदोलन में 11 अगस्त से 23 अगस्त के बीच में सिवान में 14 लोगों की शहादत हुई है।
ग्यारह अगस्त से तेईस अगस्त के बीच में चौदह लोगों की शहादत हुई है। आप कल्पना कर सकती हैं, एक जिला, एक अनुमंडल था उस समय, एक अनुमंडल में चौदह लोग अपनी शहादत देते हैं बयालीस के आंदोलन के लिए। लेकिन सिवान के बच्चे नहीं जानते हैं उनको, बिहार के लोग नहीं जानते हैं उनको। हर जिले में शहादत हुई थी। केवल सत्याग्रह कर देने से देश को आज़ादी नहीं मिली। आज़ादी ने, आज़ादी खून जब दिया गया था उसके बाद आज़ादी मिली थी, और सारे खून देने वाले लोग लगभग गुमनाम हो गए। मैं केवल एक जिले की बात कर रहा हूं, एक जिले में ग्यारह अगस्त को रमन जी की शहादत होती है पटना के पाटलिपुत्र की धरती पर। वह सिवान की पहली शहादत थी बयालीस आंदोलन की। सिवान एक छोटा सा अनुमंडल था उस समय। उसके बाद तेईस अगस्त तक हर दो तीन दिनों पर कोई ना कोई शहादत हुई है, और उस शहादत में चौदह लोग, आप कल्पना कर सकती हैं, चौदह लोग सिवान के केवल शहीद हुए हैं। अगर इस, इसी प्रकार से हर जिले का अगर सर्वे किया जाए, हर जिले में कुछ नाम निकलेंगे। सैकड़ों हजारों में नाम है जिनको लोग नहीं जानते हैं, ये गुमनाम नाम है। इसलिए मैं पुनः कहना चाहूँगा दर्शकों से भी कि हम अमृत महोत्सव मना रहे हैं, आने वाले पचहत्तर साल पूरे हो गए हैं और पच्चीस साल तक ये कार्यक्रम एक तरह से चलने वाला है, शताब्दी मनाएंगे हम। तो इस शताब्दी जब पच्चीस साल के अंदर कम से कम हम अपने गांव, अपने ज़िले के गुमनाम शहीदों के नाम को खोजें, खोज करके सूचीबद्ध करें, आने वाले समय में उनका एक डाटाबेस तैयार करें, क्योंकि जब हम आज़ादी का शताब्दी वर्ष मनावें तो ये नहीं कहें कि ये अब शहीद गुमनाम है, ये प्रश्न ही नहीं आए, हम सारे शहीदों की चर्चा करें।
हमारे आज़ादी की लड़ाई जो है वो बहुत लंबी चली, तो बिहार में आप इनको कितने चरणों में बांटेंगे इस लड़ाई को?
शशि जी, स्वतंत्रता आंदोलन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो ज़रूरत है कि स्वतंत्रता आंदोलन को ठीक से लिपिबद्ध किया जाए, कि बहुत कन्फ्यूजन है स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास की। जब भी हम चर्चाएं करते हैं, एक विद्यार्थी के नाते, पत्रकार के नाते, लोगों से बातें होती है, पढ़ते हैं हम लोग, तो मेरा स्पष्ट मत है कि हमें फतेह बहादुर शाही से चर्चा शुरू करनी चाहिए। तो एक चरण हम ये मान के चलते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के पहले का जो कालखंड था वो एक चरण था। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की बात आती है। अठारह सौ सत्तावन में भी बिहार की बड़ी भूमिका रही है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की पहली गोली जिस व्यक्ति ने चलाया था वो बिहार के पड़ोसी ज़िले का था।
सारण का पड़ोसी जनपद जो ये उत्तर प्रदेश का बलिया कहलाता है। और उस समय ऐसा था कि शाहाबाद, बिहार का जो शाहाबाद का क्षेत्र है, आरा, बक्सर, ये, उसके बाद उत्तर प्रदेश, अभी उत्तर प्रदेश का वह पूर्वांचल, उसके बाद सारण, बिहार का सारण, जिसमें अभी छपरा सिवान गोपालगंज आते हैं। ये जो इलाका था, इस इलाके के लोग उस समय अंग्रेजों के सेना में बहुतायत संख्या में थे। गाँवों में, हमारे यहाँ हर गाँव में सैनिक मिलते हैं, तो एक बहुत बड़ी संख्या थी फौज में शाहाबाद, बलिया, पूर्वांचल और सारण क्षेत्र के लोगों का। तो जब मंगल पांडे ने पहली गोली चला दी और अठारह सौ सत्तावन का बिगुल बज गया, तो ये सारे सैनिक विद्रोह कर गए थे। तो आज़ादी की लड़ाई में ये कूद पड़े थे, तो वो इस, इसको हम एक चरण मानते हैं। उस समय सारण का, सारण जिला जो है, छपरा जिला जिसको बोलते हैं, पूरा सारण जिला अठारह सौ सत्तावन में, बलिया उत्तर प्रदेश का, ये दोनों जिला अपने को स्वतंत्र घोषित कर दिए थे। ये छोटी बड़ी घटना नहीं है, छोटी घटना नहीं है। अठारह सौ सत्तावन में ये दोनों जिला अपने को स्वतंत्र घोषित कर दिए थे। और वहाँ के प्रशासक जो थे, अंग्रेज कलेक्टर थे बलिया के, वो भाग गए। सारण के कलेक्टर भाग गए। और सारण के कलेक्टर एक जिम्मेदार जमींदार थे पीर अली जी, जो आज़ादी की लड़ाई में उनकी भी बड़ी भूमिका है। तो सारण के कलेक्टर ने सारण का प्रभार पीर अली को सौंप करके वो कलकत्ता भाग गया। पूरा का पूरा सारण का क्षेत्र स्वतंत्र हो गया, सारण का क्षेत्र स्वतंत्र हो गया, बलिया स्वतंत्र हो गया। इसको दबाने के लिए अंग्रेजों ने गोरखा रेजिमेंट को ले आया यहाँ। तो ये अठारह सौ सत्तावन का जो कालखंड था, ये भी एक चरण है आज़ादी का। ठीक है, उस समय हम अनुशासित नहीं रह पाए, तैयारी हमारी बहुत अच्छी नहीं थी, तो हमारे आंदोलन को दबा दिया गया, उसको सिपाही विद्रोह घोषित कर दिया गया। लेकिन बाद में स्वतंत्र वीर सावरकर के रिसर्च ने उस सिपाही विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम घोषित किया, बाद में दुनिया ने उसको माना। तो ये एक चरण है। फतेह शाही के समय का जो एक आंदोलन था वो एक चरण था, ये एक दूसरा चरण था। उसके बाद जब हम आधुनिक परिवेश में आते हैं, जब आज़ादी की लड़ाई में नए लोग जुड़ गए, महात्मा गांधी आकर जुड़े, कई लोग जुड़े। तो अब बिहार के इतिहास की जब चर्चा करेंगे तो उस समय एक चरण चंपारण सत्याग्रह है, जो आज़ादी की लड़ाई की एक बहुत बड़ी कड़ी के रूप में चंपारण सत्याग्रह को लिया जाता है। महात्मा गांधी चंपारण सत्याग्रह में शामिल हुए और वो बैरिस्टर थे, जननायक बने चंपारण सत्याग्रह में। चंपारण में आप जब आज़ादी के इतिहास पढ़ेंगी तो वह कोट टाई और पैंट सूट पहन करके चंपारण आए थे और चंपारण से जब गए तो धोती पहन के गए। एक ही धोती को पहनना और शरीर पर रखना, ये चंपारण ने उनको सिखाया। तो चंपारण सत्याग्रह एक बहुत बड़ा चरण है। चंपारण सत्याग्रह के बाद आज़ादी की लड़ाई ने रंग बदल दिया, सत्याग्रह एक हथियार मिल गया। उसके बाद और हम चरण की अगर बात करेंगे तो कांग्रेस का एक गया में अधिवेशन हुआ था, वो भी आज़ादी की लड़ाई का एक बहुत महत्वपूर्ण चरण है बिहार में। तो उसके बाद असेंबली के चुनाव हुए थे, उस समय के जो अंग्रेज़ों के देखरेख में असेंबली के चुनाव हुए थे और उस समय बहुत सारे लोग जो बाद में संविधान सभा के सदस्य बने, देश आज़ाद हुए तो बिहार सरकार में, भारत सरकार में मंत्री बने, ऐसे बहुत सारे लोग उस असेंबली चुनाव में पहली बार चुनाव लड़े और असेंबली चुनाव में चुनाव लड़े और उससे चुनाव जीते हुए चुनाव जीते तो जो बाद का राजनीतिक नेतृत्व पैदा हुआ अपने देश का, वो गया अधिवेशन, बहुत गया अधिवेशन में ही तय हुआ था कि हम लोग चुनाव लड़ेंगे। तो गया अधिवेशन एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है राजनीतिक नेतृत्व पैदा करने के लिए। चंपारण आंदोलन भी एक टर्निंग पॉइंट था आज़ादी का, गया अधिवेशन भी एक टर्निंग पॉइंट था। फिर आगे बढ़ते हैं तो बयालीस का मूवमेंट आता है। बयालीस का मूवमेंट पूरे बिहार को, बयालीस का मूवमेंट को मूवमेंट बनाया, पूरे देश में मूवमेंट बनाया बिहार के आंदोलन ने। तो एक बहुत बड़ा चरण था।
चलते चलते आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
चलते चलते मैं एक बार पुनः सभी दर्शकों को आज़ादी का Amrit Mahotsav का बधाई देते हुए एक आग्रह करना चाहूँगा कि जब हम आज़ादी के शताब्दी वर्ष मनावें तो कोई भी शहीद गुमनाम नहीं रहे, कोई सेनानी गुमनाम नहीं रहे और हर सेनानी, हर शहीद को सूचीबद्ध किया जाए। आप अपने आसपास खोजिए, अपने रिश्तेदारों में खोजिए कि कौन लोग थे जो आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिए। और जब इस देश की आज़ादी की लड़ाई के सौ साल का इतिहास लिखा जाए तो एक भी सेनानी नहीं छूटे। इस संकल्प के साथ, इस आग्रह के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करूंगा और आग्रह करूंगा कि एक एक सेनानी को खोजने का काम शुरू किया जाए।
सर, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, अभी आपने हमारे बिहार के स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में जाना। आपको हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा? आप हमें सुझाव दे सकते हैं। हमारा पता है द्वारा केंद्र निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र, Fraser road, Patna eight zero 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 one. आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at the rate Gmail dot com. आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले अंक में हम फिर मिलेंगे एक नए विषय और विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।